कॉंग्रिस संगठन के 138 साल पूरे हो चुके हैं जिसे पार्टी की ओर से स्थापना दिवस के रूप में मनाया जा रहा है और इसे लेकर पूरे प्रदेश में कई कारिक्रमों के आयोजन किये जा रहे हैं शनिवार को प्रदेश कॉंग्रिस के अध्यक्ष दीपक बैज ने पदाधिकारियों के साथ बैठक कर कॉंग्रिस थापना दिवस के आयोजन को लेकर निर्देश जारी किये पीची सी में लगातार चार बैठक के उनी है और हम पीची सी के पदाधिकारी जिलाद देश तमाम हमरे प्रभारियों से हम लोग चर्चा कर रहे हैं बात कर रहे हैं और अच्छी बाती हुई सकारात्मक बात हुई और हमरी दो-तिन बिंदू पे नमबर एक संगटन को आगे कैसा मजबूत करना है नमबर दो डोनेट फॉर देश और नमबर तीन कि 28 तारीक को नागपूर में बड़ी रहे ली है उसमें सभी कारेकरताओं को जाना है इन तीन मुद्दों को लेकर आज महत्पूर बैठक हुई और अच्छा बैठक हुई हालकी बैठक में हार की समीक्षा भी की जानी थी लेकिन प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज ने कहा कि सुझावाने के बाद ही इस पर समीक्षा की जाएगी बैठक में आगामी लोग सभाचुनाओं को लेकर भी पदाधिकारियों और कार्यकरताओं को दिशा निर्देश जारी किये गए गौरतलब है कि 36 गड़ में विधान सभाचुनाओं के बाद एक बार फिर कॉंग्रिस में बैठकों का दौर शुरू हो गया है